आज से हम लोग मैत का कोशन को सोल्व करेंगे तो पाहला कोशन रहा यानि कोशन नमड़ एक 133 डिसमिल जमीन हो तो सारे छो हात की लगी से धूर का ठाय वंबिगा ग्यात करें जैसे आप लोग को पता होगा की धूर का सुत्र क्या होता है धूर का सुत्र होता है धूर बराबर धूर बराबर डिसमिल गुन्य नौसो अरशट बट्टा पांच बट्टा पांच भागा लगिये स्कुए और हमको क्या बताया गया इसमें कि इसमें जो है दिसमिल का जो मान है 133 है और लगी का जो मान है सारे छे हात है तो हम डिसमिल के जवर पर डिसमिल का मान रखेंगे और लगी के जवर पर लगी का मान बाकी सेम रहेगा यानि इस सुत्र पर बैठी जाए तो हम लोग डिसमिल का मान बोला 133 तो 133 डाल दियें उसके बाद 968 बटा पांच भागा लगी सारे छे हात है तो 6.5 लिखेंगे इसका क्या है स्क्वाइर है स्क्वाइर कर दिये उसके बाद 133 गुन्ने 968 बटा पांच तो भागा इसको लिख सकते हैं लोग जब दसमिल बटाएंगे तो एक पे 0 आ जाएगा तो दसमिल बटा देंगे तो एक पे 0 जाएगा इसका स्क्वाइर है स्क्वाइर हम लोग लगा दिए फिर इसको 133 गुन्ने 968 बटा पांच भागा जब इसको काटेंगे पांच से तो पांच दूना दस आप पांच को तेरा बार पढ़ेंगे तो 165 आ जाएगा यानि तेरा पंचे 65 तो इसको लिख सकत हम लोग 13 बटा दो ठेक चलो 133 गुन्ने 968 बटा पांच बटा पांच यह मारकर का इंक खतम हो गया तो 133 गुन्ने 968 तो भाग है इसको क्या करेंगे चलिए भाग है तो भाग मा भी राने देंगे तो इसका स्क्वाइर हो जागा एक चौन्न यानि तेरा का स्क्वाइर 179 और दो का चार अब इसको 133 गुन्ने 968 बटा पांच भागा है तो गुना में चेंज करतेंगे भागा गुना में जब चेंज करतें तो यह क्या होता है पलट जाता है सामने वला इसके सामने वला क्या होता है यह वला पलट जाएगा तो चार उपर चला जाएगा और एक चौन नौ नीची चला जाएगा यह एक सो जाएगा यानि इसको इससे गुना करेंगे तो आ जाएगा आर्सो पैतालिस आर्सो पैतालिस यह क्या निकला इतना अब यह दूर में चल रहा है क्या चीज में चल रहा है दूर में चल रहा है जब इसको हम भाग देंगे जब इसको भाग देंगे तो हम लोगों कितना आ तो भाग देंगे तो आएगा 609.30, ये धूर में आया, क्या चीज में आयाँ तो धूर बरावर, धूर कितना आगया, 609.30, ठेक जब धूर है अब हमको क्या धूर निकल गया, अब कठा निकलना है, ठीक है, कठा, कठा निकालना है धूर में 20 से भाग देंगे तो कठ्था में चेंज हो जाता है तो 609.43 भागा 20 तो यह कितना आ जाया कठ्था जब इसको हम भाग देंगे तो कठ्था आ जाएगा 30.4471 यह इतना कठ्था हो गया अब कठ्था को जो है आमको कठ्था को हमको अब क्या चेंज में चेंज करना है बीघा में तो बीघा बड़ाबर क्या बीघा बड़ाबर तो बीघा निकालने के लिए वो कठ्था में 20 से भाग देना परेगा तो भाग देंगे तो 30.4471 कठ्था था जब 20 से भाग देंगे तो यह आ जागा कितना बीघा बिघा में चेन हो जागा जब 20 से भाग देंगे कठा में तो बिघा में चेन हो जागा तो बिघा हो जागा एक दसम लग एक पांच मुझा कि दू ती को